So hey guys welcome back to my another video. मैं पहली पहली वॉइस में आप लोग का स्वागत है। तो वही बोलते हैं भैया, जब धन आ जाए तो धन के साथ साथ बहुत लोग के अंदर भर भर के घमंड आता है। तो मैं बात करने वाली हूँ कंट्रोवर्सी क्वीन, जो हमेशा कुछ ना कुछ ऐसे बोलती रहती हैं या आँखें दिखाती रहती हैं या कुछ ऐसा अपना डायलॉग बाजी करती हैं जिसकी वजह से कंट्रोवर्सी क्रिएट होता है। फैमिली से हो या पब्लिक से हो, कुछ ना कुछ तो आंटी जी करती ही हैं, अपने एज का भी नहीं देखती। और भैया एक चीज़ तो मुझे बोलना ही है कि मुझे तो लग रहा है कल को उनके घर में अगर बच्चा हुआ ना, बच्चा देख लेना, मैं लिख के देती हूँ, बच्चा पैदा होगा उसके दूसरे दिन उसका भी एक अकाउंट बनेगा, यूट्यूब अकाउंट बनेगा और उसका भी वीडियोस अलग से बनेगा। जितने लोग उतने चैनल। तो मैं यहाँ पे बात करने वाली हूँ prince raj की माँ अप्सरा mom के बारे में। अब उनका नाम अप्सरा mom है कि नहीं है भाई, उनके चैनल का नाम अप्सरा mom है। अभी तो sachin के मनीषा की सासू माँ, मतलब sachin की माँ और मनीषा की सासू माँ के नाम से ही साथ ज़्यादा लोग जानते हैं। तो मैं इनकी बात करने वाली हूँ। भाई ये इनके अंदर भर भर के घमंड आ गया है और ये किसी का दिया हुआ पहनती नहीं, साफ बोल दी। वैसे तो मैं किसी का दिया हुआ पहनती नहीं। चलिए पूरा मामला बताते हैं क्या है। तो ये अपने ब्लॉग में दिखा रही थी पायल कि हमारा पायल टूट गया है, तो अपना पायल भाई लेके आई। अगर आपको जब इतना ही है, आपके घर कोई जाता है, आपको कोई गिफ्ट देता है, जब आपको पहनना ही नहीं, ऐसे खुल्लम खुल्ला बोलना कि हम किसी का दिया हुआ पहनना पसंद नहीं करते, साड़ी कपड़ा या कुछ भी हो, तो आप लेती ही क्यों हैं? उसी टाइम किसी को दान दे दिया करिए। बहुत गरीब पड़े हैं, आप उनको तुरंत दान दे के आ जाइए, नहीं तो डस्टबिन में डाल दीजिए और डस्टबिन जो उठाने आता होगा वो ले लेगा, कम से कम उस, उसका वैल्यू तो रहेगा। तो इन मैडम को आ गया है हद से ज़्यादा घमंड, होता है ना पैसे के घमंड, बाल दिखाते हुए नहीं इसको हम नहीं पहनेंगे, ये हमारे दुख सुख में काम आएगा, कभी रुपया पैसा का कमी हो गया बुरे वक्त में। बताओ इतना होने के बाद भी अगर इनको बुरा वक्त का पड़ा है तो भैया इनसे महान तो कोई नहीं हो सकता। तो भैया वही बात, बहुत लोग का ये कहना है कि रंजना से जब बात करती हैं तो इनका नेचर अलग रहता है, मनीषा से बात करती तो इनका नेचर अलग रहता है। तो ये तो भाई पब्लिक को सबको दिखता है कि ये बहुओं में भेदभाव तो करती हैं, पहले नहीं करती थी, अब तो करना स्टार्ट ही कर दिए। और वो अपने ब्लॉग में बोलती नजर आई कि तुम मेरे साथ ही रहोगे हमेशा और ये मत सोचना कि तुम कहीं और जाके रहोगी। तो उनको ये लगता होगा कि मनीषा तो चली गई दूर, अब कम से कम रंजना है तो रंजना मेरे पास रहे और हमेशा रहे। तो वो तो बहुत अच्छी बात है, कोई भी सासू माँ चाहेंगी मेरी बहू बेटे सब साथ मिल के रहें, लेकिन उनको ये चीज़ नहीं बोलना चाहिए था सोशल मीडिया पे कि हम किसी का दिया हुआ नहीं पहनते, हमको पसंद नहीं है। ये तो आंटी जी आपने बहुत गलत बोल दिया। और आंटी जी अब इस पे दी हैं सफाई, वो मैं नेक्स्ट वीडियो पे बताऊंगी आंटी जी ने अपना कौन सा सफाई और क्यों देना स्टार्ट कर दिया है। तो चलिए वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट बताइएगा। अगर चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेगा, लाइक करेगा, शेयर करेगा। बाय दोस्तों, रखिए अपना ख्याल।